नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। मैं रोहित शर्मा आप सभी के साथ जुड़ चुका हूं। जैसा कि आपको पता होगा, मीशो ने ओवर प्रमोशन इतना ज़्यादा किया कि जितने कस्टमर थे वो सभी रीसेलर बन गए। तो आज की वीडियो में हम इसका सॉल्यूशन देने वाले हैं कि सभी कस्टमर अगर रीसेलर बन गए तो अब रीसेलर क्या बने। कहते हैं ना कि समय के साथ हमें भी चलना सीख लेना चाहिए, माहौल के साथ हमें ढलना सीख लेना चाहिए। आपने एक कहावत सुनी होगी कि जैसा देश वैसा भेष, जैसे लोगों के साथ जैसा व्यवहार वो करें वैसा व्यवहार आप करिए। एक छोटी सी कहावत से शुरू करूंगा इस वीडियो को, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगी, वीडियो को लाइक अभी से कर देना। हुआ क्या था कि एक गांव था, वहां पे एक शहर की लड़की से एक गांव के लड़के की शादी होती है। लड़की गांव में आती है विदा होके, और जब वो गांव में आ जाती है तो उसके बाद क्या होता है कि वो जो उस घर में रहती है उसमें गाय भैंस रहती हैं, तो लड़की अपने पति से बोलती है कि यहाँ पे बहुत बदबू आती है। तो उसका पति कहता है कि नहीं, मैं तो बचपन से रह रहा हूँ, मेरे को तो ऐसा कुछ लगता नहीं है। तो उसकी वाइफ कहती है कि आप लोग ना जो गाय भैंसों का बाड़ा है उसकी सफाई अच्छे से नहीं करते, इस वजह से यहाँ पे बदबू बहुत ज़्यादा आती है। तो उसके बाद क्या कहा बहू ने कि मैं एक काम करती हूँ कि जो साफ सफाई है वो अब मैं करूँगी, जिससे यहाँ की बदबू सारी ख़त्म हो जाए। तो उसके बाद क्या कहता है उसका हस्बैंड कि आप जाइए साफ सफाई करिए, कोई दिक्कत नहीं। तो उसकी वाइफ छः दिन सात दिन साफ सफाई करती है और सात आठ दिन बाद बोलती है कि देखो अब बिल्कुल भी बदबू नहीं आ रही पूरे घर में, जब मैं स्टार्टिंग में आई थी तो इतनी ज़्यादा बदबू आती थी। लेकिन सच्चाई क्या है? सच्चाई यही थी कि बदबू अब भी आती है, बदबू पहले भी आती थी, लेकिन उसे उस माहौल में ढलने की आदत पड़ चुकी थी। वो जब सात आठ दिन उस माहौल में गई रही, उसने देखा कि भाई नॉर्मल हो गया, उसके लिए वो रहन सहन सब कुछ नॉर्मल हो गया। तो ऐसा हुआ था। तो इसी तरह से अगर हमें किसी भी काम में कोई इशू आता है, कोई प्रॉब्लम्स आती हैं, तो हमें उस माहौल में ढलना सीख लेना चाहिए। अब रीसेलिंग में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है कि आप लगातार परेशान हैं, लगातार बोल रहे हैं कि ये दिक्कतें चल रही हैं और सामने वाली कंपनी आपकी बात को नहीं सुन रही, तो आपके पास बस एक ही चारा रहता है कि आप उनके माहौल में ढल जाइए। लेकिन ढलने के लिए कुछ सुधार कर सकते हैं, जैसे कि कस्टमर रीसेलर बन गए तो रीसेलर सेलर बन सकते हैं, मतलब आप लोग सेल कर सकते हैं मीशो पर। और मीशो पर सेल करने के क्या फ़ायदे हैं वो पंद्रह फ़ायदे मैं आपको बताऊंगा, और कितना इजी है, कितने इन्वेस्टमेंट से आप मीशो पर सेलिंग शुरू कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी मीशो सेलर बनने के लिए। सबसे पहले आपको फ़ायदे बताता हूं कि लोग फ़ायदे ज़्यादा सुनना चाहते हैं, उसके बाद आपको इसकी प्रोसेसिंग बताऊंगा कि किस तरीके से सेलर बन सकते हैं, और बहुत बड़ा सरप्राइज इस वीडियो के लास्ट में आप लोगों के लिए रहेगा, तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिए। चलिए वीडियो शुरू करती हैं।
तो पहला जो फ़ायदा है कि आप इंडिपेंडेंटली सेल कर सकते हो। आप यहाँ पे खुद के बॉस होते हैं तो यहाँ पे कोई टेंशन नहीं, किसी का दबाव नहीं है, किसी की कोई टेंशन नहीं, कोई हेडेक नहीं। आपके पास माल है, आप अपना माल जब चाहो जब सेल कर सकते हैं, जैसा प्रोडक्ट सेल करना चाहो वैसा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, किसी का जोर दबाव वगैरह कुछ भी नहीं होता। दूसरा जो फायदा है कि आपकी खुद की चॉइस है, आप क्या सेल करना चाहते हैं। आपका मन है कि आपकी गारमेंट की दुकान है तो गारमेंट सेल कर सकते हैं, शूज की दुकान है तो सेल कर सकते हैं, ज्वेलरी की दुकान है ज्वेलरी सेल कर सकते हैं। मतलब आपके हाथ में हजारों चॉइस है, जो आप सेल करना चाहें वो आसानी से मीशो पर सेलिंग के लिए लगा सकते हैं। तीसरा फायदा है कि आप खुद अपनी प्लानिंग कर सकते हैं कि हमें किस टाइम पर कौन सी पोस्ट डालनी है, कौन से प्रोडक्ट सेल करने हैं, कहाँ से प्रोडक्ट लेने हैं, कितनी रेट डालनी है, कितना मार्जिन अपना ऐड करना है, सारी चीज़ें आपके हाथ में रहती हैं। तो आप खुद की प्लानिंग, खुद का फ्यूचर प्लानिंग खुद डिसाइड कर सकते हैं कि कब हमें पोस्टिंग करनी है, किस कैटेगरी के प्रोडक्ट कौन से टाइम पर सेल करनी है, कितना मार्जिन रखा है, मतलब खुद की प्लानिंग खुद कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है कि आप जितना चाहो उतना कमा सकते हैं, मतलब यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है कमाने की। आप अगर होलसेलर देख लेते हैं मार्केट में, अच्छे अच्छे होलसेलर जो आपको प्रोडक्ट सस्ता दें, तो आप उनसे प्रोडक्ट लेके उनके प्रोडक्ट को डाल सकते हैं हाई रेट में, तो ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। कुछ सीजनल प्रोडक्ट होते हैं जो उस सीजन पे बहुत ही अच्छी डिमांड रहती है, उस समय आप ऐसे प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं जिनकी डिमांड ज़्यादा रहती है, तो आप उसमें ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो आप जितना चाहो उतना कमा सकते हैं, बस उसमें आपकी कैपेसिटी डिपेंड करती है कि कितनी कैपेसिटी के प्रोडक्ट आप खरीद रहे हैं, कहाँ से खरीद रहे हैं और किस रेंज के आपको प्रोडक्ट मिल रहे हैं। और जब सस्ते प्रोडक्ट मिलेंगे तो आप भी सस्ते सेल कर सकते हैं या मार्केट रेट पर सेल कर सकते हैं, आप ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। पांचवा प्रॉफिट है कि आप जब चाहो जब काम कर सकते हो। आप पार्ट टाइम करना चाह रहे हो तो सेलिंग पार्ट टाइम कर सकते हो, फुल टाइम करना चाहते हो तो फुल टाइम कर सकते हो। आप स्टूडेंट हो, हाउस वाइफ हो, आपको घर के भी काम देखनी है और ये भी काम करना है, तो आप जब चाहो जब इसे मैनेज कर सकते हैं। पार्ट टाइम भी कर सकते हैं, फुल टाइम भी कर सकते हैं। ये पूरी चॉइस आपके ऊपर डिपेंड रहती है कि आप जब चाहो पोस्टिंग को ऑन करो, जब चाहो अपनी पोस्ट को पब्लिक करो, जब चाहो प्राइवेट कर लो, जब चाहो आउट ऑफ स्टॉक दिखा दो, आपकी हंड्रेड वन परसेंट चॉइस है, आप जब चाहो जैसे भी मैनेज कर सकती हैं। छठवां पॉइंट है कि आप अगर सेलर बनते हैं तो आप घर बैठे काम कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि ऑफिस होना आपके लिए ज़रूरी है। आप घर से ही अपना सेलिंग बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, घर रह के मीशो पर सेल कर सकते हैं, होममेड प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, या आप कहीं से माल मंगा के अपने घर पे मंगा सकते हैं और फिर उस माल को मीशो पर सेलिंग के लिए लगा सकते हैं या मीशो पे आप सेल कर सकते हैं। अब जब आपकी स्टार्टिंग होती है तो स्टार्टिंग में आपके पास ज़्यादा इक्विपमेंट नहीं होते, कैमरे नहीं होते फोटोशूट के लिए, अच्छे लैपटॉप नहीं होते, तो स्टार्टिंग में आप फ़ोन से स्टार्ट कर सकते हैं। आपको कोई लैपटॉप की ज़रूरत नहीं, कोई अच्छे हाई फाई कंप्यूटर की या अच्छे हाई फाई ऑफिस की ज़रूरत नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपने स्मार्टफोन से आप स्टार्टिंग कर सकते हैं।
अपने स्मार्टफोन से सेलिंग कर सकते हैं, बहुत, वो भी बहुत ही आसानी से। आठवां पॉइंट है कि डिलीवरी का जो इशू रहता है आ, सेलिंग में, तो उसका इशू खत्म हो जाता है। जब आप मीशो पर सेलिंग के लिए प्रोडक्ट लगाते हैं, उनकी डिलीवरी मीशो ही कराता है। ये डिलीवरी का इशू आपके ऊपर नहीं रहता, मीशो ही माल आपके घर से उठवाएगा और उस कस्टमर के यहाँ तक पहुँचाएगा। और और भी फायदे हैं डिलीवरी के, वो भी मैं आगे बताऊँगा। अब भाई बात आती है कि ये तो बात रही कि मीशो पे हम सेल करेंगे तो ये बेनिफिट मिलेंगे, लेकिन आपका बिजनेस बूस्ट कैसे करेगा, बढ़ेगा कैसे, उसके पीछे के रीजन है जो कि नौवां मेरा पॉइंट है कि यहाँ पे एक करोड़ से ज़्यादा रीसेलर है जो कि आपके बिजनेस को बढ़ाने का काम करते हैं, आपकी सेल को बढ़ाने का काम करते हैं। मीशो है जो चौबीस हज़ार पिन कोड पर प्रोडक्ट्स की डिलीवरी करता है, जिनमें आपके भी प्रोडक्ट चौबीस हज़ार पिन कोड पर डिलीवरी होंगे अगर आप मीशो पर सेल करते हो तो। तो इतनी ज़्यादा एरिया को कवर कर रहा है जो कि मीशो, तो वो भी आपके लिए एक फ़ायदे की बात है। मीशो रीसेलिंग एप्लीकेशन पर सात करोड़ से ज़्यादा कस्टमर हैं जिनको मीशो प्रोडक्ट सेल करता है, तो आपको भी इसका फ़ायदा मिल सकता है क्योंकि वो सात करोड़ कस्टमर प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो वो आपके भी प्रोडक्ट को खरीदेंगे जो आप मीशो पर सेल करेंगे। अब भाई बात आती है कि हम किस कैटेगरी में सेल करेंगे, तो 700 से ज़्यादा कैटेगरी है मीशो के पास प्रोडक्ट सेल करने की। आप जिस कैटेगरी में प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं उसमें आप सेल करिए, कोई यहाँ पे लिमिट नहीं कि केवल इस कैटेगरी में कर पाओगे या उस कैटेगरी में कर पाओगे। जितनी कैटेगरी में आप सेल करना चाहो, आपके पास जितनी कैटेगरी के प्रोडक्ट हों उनमें सेल करिए। एक दुकान खोलते हैं तो स्पेशल प्रोडक्ट की दुकान होती है या स्पेशल कैटेगरी की दुकान होती है, लेकिन यहाँ पे आप कोई भी कैटेगरी के, किसी भी कैटेगरी के प्रोडक्ट एक ही जगह पे सेल कर सकते हैं। यहाँ पे एक दशमलव छह प्रतिशत की कमीशन रेट है, कभी-कभी घट के ये एक परसेंट भी आ जाती है। दूसरे प्लेटफॉर्म पे देखोगे अगर गारमेंट आप सेल करते हो तो अठारह अठारह परसेंट आपको कमीशन देना पड़ता है, लेकिन मीशो पे एक दशमलव छह परसेंट कमीशन देना पड़ेगा, जिसके बदले आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होता है। डिलीवरी भी यही कराते हैं, बहुत सारी चीज़ें मैनेज यही करते हैं। अगला है कि प्रोडक्ट की जो लिस्टिंग होती है वो मीशो पे काफ़ी ईजी होती है। जैसे कि फेसबुक मार्केट प्लेस पर लिस्टिंग की जाती है, सेम ऐसे ही यहाँ पे लिस्टिंग हो जाती है, बहुत ही आसान रहता है। अगला जो सबसे ज़्यादा मेरे को अच्छी चीज़ लगी है कि मीशो जो सेलर्स को पेमेंट करता है वो टाइमली पेमेंट करता है और आसानी से आपके बैंक अकाउंट में पैसे मिल जाते हैं, तो पेमेंट का कभी इशू नहीं होता। तो वैसे तो सेलिंग के काफ़ी ज़्यादा फायदे हैं, लेकिन मैंने आपको ये कुछ फ़ायदे बताए। अब भाई मीशो पर सेलिंग कैसे कर सकते हैं, तो आपको सबसे पहले मीशो पर सेलर के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और जीएसटी, बैंक की पासबुक, आपका पैन कार्ड, ये डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। जब आप ये डॉक्यूमेंट सबमिट कर दोगे तो मीशो की टीम की तरफ से आपको फ़ोन आएगा, फ़ोन से आपके कंफर्मेशन लिए जाएंगे, उसके बाद आपका सेलर पैनल ऑन कर दिया जाएगा। सेलर पैनल ऑन करने के बाद आप अपने प्रोडक्ट की लिस्टिंग करोगे, लिस्टिंग पेंडिंग जाती है, पेंडिंग के बाद वेरीफाई होती हैं, उसके बाद आपकी लिस्टिंग पब्लिकली लोगों को दिखाई जाती है, रीसेलर्स को दिखाई जाती है। जब रीसेलर आपके प्रोडक्ट को सेल करते हैं और ऑर्डर लगाते हैं तो उसके बाद आपको ऑर्डर सेक्शन में ऑर्डर की अपडेट मिल जाती है, साथ ही साथ आपको मेल पे भी अपडेट मिल जाती है। उसके बाद आपको वहां से इनवॉइस डाउनलोड करके और शिपिंग लेवल को डाउनलोड करके और अपने पार्सल के पैकेट पर चिपकाना होता है। मीशो का डिलीवरी बॉय आपके घर पर या आपके ऑफिस पे आकर उस माल को उठा ले जाता है और उसके बाद कस्टमर तक डिलीवर कर देता है। प्रोडक्ट सक्सेसफुली डिलीवर हो जाते हैं तो आपका जो पैसा होता है वो आपके बैंक अकाउंट में मीशो द्वारा भेज दिया जाता है और अपना एक परसेंट या एक पॉइंट दस परसेंट या एक पॉइंट छः परसेंट जितना भी उस समय उस कमीशन रेट उनकी चलती है वो अपना काट लेते हैं, बाकी का पेमेंट आपके अकाउंट में दे दिया जाता है। इतनी जानकारी देने के बाद भी आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करके बता देना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।